इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप पेटीएम की मदद से किसी को पेमेंट भेजते हैं या फिर पेमेंट अपने पास रिसीव करते हैं तो भेजने के टाइम जो साउंड आता है या फिर रिसीव करने के टाइम जो आवाज़ आती है पेटीएम में वो आपको नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। तो सबसे पहला तरीका, यहाँ पर आप क्या करें, अपने जो वॉल्यूम बटन है इस पर क्लिक करें और यहाँ पर आपको थ्री डॉट इस तरीके से दिखाई देंगे। तो नोटिफिकेशन का जो ये ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख लें कि फुल फुल साउंड है, नोटिफिकेशन की फुल साउंड है, ये आप चेक कर लें, ठीक है। ये कर लिया आपने। इसके बाद यहाँ से आप बाहर निकल जाएं और फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं और इसके बाद नीचे की तरफ जाएं तो आप बैटरी का ऑप्शन देख पाएंगे। आप चाहें तो सर्च भी कर ले बैटरी के ऑप्शन को। बैटरी यहाँ पर आप पावर सेविंग मोड देख पाएंगे। तो अगर आपका ये ऑन होगा तो आप इसे ऑफ कर दें। देखिए पावर सेविंग मोड जब ऑन होता है तो फ़ोन की बहुत सी चीज़ें रिस्ट्रिक्ट हो जाती है बैटरी बचाने के लिए, तो कोई कोई एप्लीकेशन का साउंड भी रिस्ट्रिक्ट हो जाता है और आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। ये सब आपने कर लिया और प्रॉब्लम आपको अभी भी आ रही है तो आप एक तरीका और ट्राई कर लें। यहाँ पर आप अपने पेटीएम की एप्लीकेशन पे लॉन्ग लॉन्ग प्रेस करें और यहाँ पर अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ से अनइंस्टॉल कर दें और प्ले स्टोर में जाकर वापस से इंस्टॉल करें और देखें प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हुई है या फिर नहीं। इसके बाद आप एक और चीज़ का ध्यान रखें, फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं और यहाँ पर आपको सर्च करना है। ध्यान से देखिए क्या सर्च करें, ऑटो लॉन्च। ऑटो लॉन्च आप सर्च करें यहाँ पर और यहाँ पर आपको ऑटो लॉन्च का ऑप्शन दिख जाएगा। ये देखिए, यहाँ पर नीचे आए और यहाँ आप देख पाएंगे पेटीएम, देख सकते हैं। पेटीएम ऑन कर ले, ठीक है, ये इसे ऑन कर ले। इससे ऑन करने से होगा क्या, जब भी आपका फ़ोन कभी स्विच ऑफ हो जाता है या फिर आप बैकग्राउंड से अपने एप्लीकेशन बंद कर देते हैं तो फिर बैकग्राउंड में आपकी एप्लीकेशन काम नहीं करती है, जिसकी वजह से आपको साउंड नहीं आते हैं। तो यहाँ पर ऑटो लॉन्च ऑन कर दें, ठीक है। ये सब कर लिया आपने, अभी भी प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर आप आखिरी तरीका ट्राई करें, सर्च करें यहाँ पर सेटिंग में रीसेट, ठीक है। डरिए मत, आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें और रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करें। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डालें ठीक है, और यहाँ पर आप अपनी सेटिंग्स को रीसेट कर लें एंड इसके बाद आपकी problem Solved हो जाएगी, क्योंकि कभी-कभी कुछ गलत सेटिंग्स हो जाती हैं फ़ोन में, इसकी वजह से भी हमें साउंड नहीं आता है। अगर problem Solved नहीं हुई है तो आप कमेंट में बताएं क्या problem है, मैं आपको उसका सोल्यूशन अलग से बता दूंगा।